दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश, मैं हूं Devesh. अब दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपकी सेवा में छह महत्वपूर्ण खबरों का मजेदार एनालिसिस लेकर आते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हमारे वीडियो आप तक रोजाना लगातार पहुंचते रहें। दोस्तों आज वीडियो की शुरुआत में ही हम श्री महालक्ष्मी जी के साक्षात रूप के दर्शन कर लेते हैं। ये निफ्टी का चार्ट है भाई साहब, और आप देख लीजिए कल की ये जो कैंडल बनी है, ग्रीन कैंडल बनी है, बेहद बेहद मजबूत कैंडल बनी है भाई साहब। हरा खंबा आपको साफ साफ दिख जाएगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये जो कैंडल बनी है वो ठीक रुकावट के नीचे बनी है, तो इस रुकावट को अभी पार होना बाकी है। अगर ये रुकावट पार हो गई भाई साहब तो फिर अगली जो है रुकावट हमारे सामने है वो भाई साहब करीबन 18,600 और फिर भाई साहब 18,800 के लेवल पर हमारे सामने अगली रुकावट है। तो इन तीन रुकावटों को मद्देनजर रखना है। दूसरा, जो विदेशी निवेशक हैं वो भले ही पैसा डाल रहे हैं भारत में, लेकिन जो हमारे घरेलू निवेशक हैं, domestic institutional investors, mutual funds कहते हैं, वो बराबर पैसा निकाल रहे हैं। इसलिए पॉइंट क्या है जो हमने पहले डिस्कशन किया है कि भैया जी इन लेवल्स पर जो है मार्केट ऊपर चला जा सकता है, बहुत अच्छी संभावना है, लेकिन सजग और चौकन्ना रहना है। जब जब संकेत मिले तब आप बाजीराव की वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी, आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी का इस्तेमाल कीजिए, ताकि ऐसा ना हो कि अगर कल को गिरावट आए तो फिर आपके पास नीचे खरीदने के लिए पैसा ना हो। दोस्तों याद होना चाहिए आपको, पानीपत का जो तीसरा युद्ध था उसमें अब्दाली और मराठा फोर्स में पता क्या अंतर था? अब्दाली के पास रिजर्व में फोर्सेस थी, इसलिए जब पहले चरण में मराठा तोपों के आगे अब्दाली की सेना में भगदड़ मच गई तो अब्दाली ने अचानक इसी रिजर्व फोर्स को मराठा फोर्सेस के खिलाफ डिप्लॉय किया था और भाई साहब देखते ही देखते उन्होंने युद्ध का पूरा रुख बदल दिया था। मतलब अगर आप युद्ध में हो या शेयर मार्केट में हो, आपके पास रिजर्व फोर्सेस होना चाहिए और वो रिजर्व आप बिल्ड कीजिए। अगर मार्केट की उछाल में रिजर्व बिल्ड नहीं करोगे तो कब करोगे बताओ आप? गिरावट में बेचोगे तब तो प्रॉफिट होगा नहीं। इसलिए उछाल के दौरान जब मौका मिले तब भाई साहब अपना रिजर्व बिल्ड कीजिए, कैश रिजर्व, ताकि गिरावट में आप जो है अच्छा माल सस्ते दाम पर और अधिक मात्रा में खरीद सकें। अब दोस्तों आप देख लीजिए, ये है Mamata Didi भाई साहब। रामनवमी का त्योहार हो, हनुमान जयंती का पर्व हो, इनसे कानून व्यवस्था नहीं संभलती। और अब जो है कह रही है साहब कानून व्यवस्था नहीं संभल रही है तो Kerala Story पर बैन लगा दिया। पहले भाई साहब कश्मीर फाइल्स पे बैन लगा दिया था क्योंकि कानून व्यवस्था इनसे संभलती नहीं है।
अरे मैडम, अगर आपसे कानून व्यवस्था नहीं संभलती तो भैया जी चीफ मिनिस्टर काहे बनी हो, छोड़ दो भाई साहब। दूसरा दूसरा भाई साहब, सच आपको भी पता है, ये है भैया जी बहाना, बहाना है अपने वोट बैंक को सुरक्षित रखने का। और दूसरा, जो बंगाल में रहने वाले हिंदू हैं उनको असलियत सच्चाई से दूर रखा जाए, उसका ये प्रयास है। इसलिए इनकी जो साजिश है उस इसलिए इन मैडम की जो साजिश है वो तो हम सभी को पता है, लेकिन अच्छी बात यह है कि जितना विरोध हो रहा है उतनी ही कश्मीर फाइल्स मूवी आगे बढ़ रही है। भाई साहब, पहले दिन जितना कमाया था उससे डबल पैसा कमाया है इन्होंने संडे को, जो अभी परसों गुजरा है। तो पॉइंट यहाँ पर ये है कि ये जो विरोध है, तो हम तो कह रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हो आप विरोध करके, कम से कम जो सोया हुआ भारतीय समाज है उसको पता तो पड़ रहा है कि ऐसी कोई मूवी है जो लोगों को पच नहीं रही है। कहा जाता है सच कड़वा होता है, तो सच कितना कड़वा है वो आप जो है देख लीजिए। इस मूवी का प्रचार प्रसार हो, पश्चिम बंगाल और तमिलनाडु की सरकार अगर फ्री में पब्लिसिटी दे रही है तो भैया उनका स्वागत है, बहुत अच्छी बात है। बड़ा पॉइंट दोस्तों यहाँ पर यह है कि ये कैसी सरकारें हैं कि जो विदेशी मीडिया बीबीसी की रिपोर्ट आती है, डॉक्यूमेंट्री आती है, वो इनको पसंद आती है, लेकिन Kerala Story इनको बुरी लगती है। ये दिखाता है इन लोगों का भैया जी पाखंड। हिंदुओं पर अगर अन्याय हो, चाहे रामनवमी पे हो, हनुमान जयंती पे हो, केरला में हो, कश्मीर में हो, वो इनको पसंद है। कारण सिर्फ यही है कि Mamata Didi को सिर्फ और सिर्फ अपना भविष्य दिख रहा है, अपनी कुर्सी दिख रही है। उनको भाई साहब आगे आने वाली जो पीढ़ियां हैं उनका भविष्य नहीं दिख रहा है। उनको भैया अभिषेक बनर्जी और अभिषेक बनर्जी की जो संतानें होंगी उनके बारे में अगर वो एक मिनट सोचने लगे तो भाई साहब वो Kerala Story का स्वागत करती नहीं, सोच रही हैं अपने से आगे, इसलिए भाई साहब वो इसलिए भाई साहब वो ये परेशानियां खड़ी कर रही हैं। अब दोस्तों आप देख लीजिए रूस का हाल। कभी जो है रूस के विदेश मंत्री कह रहे थे कि हमारे पास बहुत ज्यादा रुपया इकट्ठा हो गया है, हम क्या करें पता नहीं है, ये समस्या है। तो हम लोगों ने क्या कहा था, भैया इस रुपए से आप जो है माल खरीद लो। एक तो वो विकल्प था कि आप भारत से माल खरीद लो इस रुपए के माध्यम से। दूसरा ये था कि आपके पास रुपया पड़ा हुआ है तो इस रुपये को अपने बैंक अकाउंट में मत रखिए, इसको भारत में इन्वेस्ट कीजिए। इन्वेस्ट करोगे तो भारतीय शेयर मार्केट में जो रिटर्न है वो बेहतरीन है भाई साहब। अभी देखो क्या बढ़िया उछाल आया है, इतना बेहतरीन उछाल दुनिया में कहाँ आया है भाई साहब। ग्लोबल जितने भी मार्केट आप ढूंढ लीजिए सब फिसड्डी हैं भारतीय रिटर्न के आगे। तो भैया जब हम पैसा कमा के दे रहे हैं शेयर मार्केट में तो लगाइए और देख लो आप, तीन रूसी investors FPI foreign portfolio investors जो होते हैं जो विदेशी निवेशक होते हैं उन्होंने अप्रूवल ले लिया है सेबी से कि भैया जी हम भारत में निवेश करेंगे। अब आप बताइए कि ये एफपीआई क्या जो है रूसी सरकार की अनुमति के बगैर भारत में निवेश कर लेने लगते? अरे भैया निवेश छोड़ दो, ये लोग तो भाई साहब परमिशन के लिए अप्लाई ना करें अगर पुतिन साहब हरी झंडी ना दिखाएं। तो ये बहुत अच्छा घटनाक्रम है। ये जो रुपये की समस्या है इकट्ठा होने की, वो सॉल्व हो रहा है निवेश के माध्यम से। रूस हमें कच्चा तेल बेचे, हम रूस को पैसा दें, अगर वो पैसा हमारे देश में निवेश के रूप में आएगा, कंपनियों को ग्रो करने में मदद होगी, शेयर मार्केट ऊपर जाएगा, हम जैसे निवेशकों को लाभ होगा। बहुत बढ़िया घटनाक्रम है। इसी बीच दोस्तों हम सभी ने पहले भी डिस्कस किया है, आपको शायद याद होगा, ईरान से भाई साहब सस्ते सेब आ रहे हैं और ये जो सस्ते एप्पल आ रहे हैं उसके कारण क्या हो रहा है, जैसे कि हिमाचल प्रदेश है, वहां पर जो सेब के खेत हैं उनको नष्ट किया जा रहा है और वहां पर किसी दूसरी तरह की खेती की जा रही है। अब हो क्या रहा है, इस प्रकार ईरान के सेबों के कारण हमारी सेब के मामले में जो आत्मनिर्भरता है वो खत्म हो रही है, हम ईरान पर निर्भर हो रहे हैं और इस निर्भरता को पैदा होने के पहले ही खत्म कर रही है Modi सरकार। उन्होंने भाई साहब आदेश जारी कर दिए हैं कि अगर भाई साहब दुनिया में कहीं से भी सेब आता है और उसकी कॉस्ट पचास रुपए प्रति किलो से कम पड़ती है भारतीय बंदरगाहों पर, इसमें जो दुकानदार का भारत में ट्रांसपोर्ट की जो कॉस्ट है वो शामिल नहीं है, अगर ये पचास रुपए से कम पड़ती है तो भारत में इंपोर्ट अलाउड नहीं है। इससे क्या होगा, भारत में सेब की कीमतें धड़ाम से नहीं गिरेंगी, हमारे जो सेब के बागान हैं वो नष्ट नहीं होंगे। देर से उठाया कदम है लेकिन बेहद दुरुस्त है। अब ये जमीन पर अच्छे से लागू हो, ये सुनिश्चित करेगी Modi सरकार, ऐसी हमारी अपेक्षा है। अब दोस्तों आप देख लीजिए, भले ही Kerala Story का विवाद चल रहा है, लेकिन भाई साहब ये जो घटनाक्रम है वो हमारे लिए लाभकारी है, इसलिए सेलिब्रेशन बनता है। यूएई के साथ जो हमारा एग्रीमेंट हुआ है फ्री ट्रेड का, उसका एक साल पूरा होने को है भाई साहब। तो हमारा कहने का पॉइंट ये है कि भैया जी सेलिब्रेशन तो कीजिए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये भी बताइए हम सभी को कि कितना लॉस हुआ, कितना प्रॉफिट हुआ। हमें ये सुनिश्चित करना है कि भैया जी हमारा प्रॉफिट ज्यादा हो। अगर प्रॉफिट नहीं है तो एफटीए को रिवाइज कीजिए, लेकिन फिर भी जैसे भी हो यूएई के साथ हमारा रिश्ता मजबूत हो, अलायंस बिल्डिंग चलती रहना चाहिए। ये जो ममता बनर्जी हैं, तमिलनाडु की सरकारें हैं, Congress है, वो यही चाहती है कि ये अलायंस कमजोर हो जाए।
ताकि जो है पाकिस्तान की मदद हो, चीन का काम आसान हो। इसलिए ये अलायंस बराबर चलता रहना चाहिए। भाई साहब ओवैसी को भी बहुत बुरा लगता है ये अलायंस वैसे। इसी बीच दोस्तों आप देख लीजिए क्या से क्या हो गया राहुल गांधी साहब के साथ। आपको अच्छे से याद होगा जब इनके पिताजी थे स्वर्गीय राजीव गांधी, तब भाई साहब पार्टी करने के लिए युद्ध पोत मंगाए जाते थे। पार्टी चल रही है, सामने जो है वॉरशिप खड़ा होता था। लेकिन अब भाई साहब हालत ऐसी हो गई है कि भाई साहब वोट्स के लिए इन्हें कर्नाटक में बस की सवारी करना पड़ रही है, पब्लिक बस में धक्के खा रहे हैं राहुल गांधी साहब। अब भाई साहब आप चाहे डोसा बना लो, डोसा खा लो, या आप जो है पब्लिक बस में घूम लो, इनसे आपको वोट तो ना मिलेंगे क्योंकि आपकी नीयत खराब है। बजरंग बली पे तो आपको बैन लगाना है। अभी दो तीन दिन पहले बोल रहे थे कि हम भैया जी जनेऊधारी ब्राह्मण हैं, और हद ये है कि भैया बजरंग बली पे बैन लगाना है, कर्नाटक को सॉवरेनिटी देना है, आजाद करवाना है कर्नाटक को, ऐसी तो इनकी बातें हैं। तो भैया जी चुनाव में जीतेंगे इस बात की अगर संभावना आपको लग रही है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। अब दोस्तों आप में से जो शेयर मार्केट में शुरुआत कर रहे हैं वो सीख लीजिए टेक्निकल एनालिसिस और फंडामेंटल एनालिसिस की दो कलाएं। ये कलाएं आपको देंगी काबिलियत, जिसके बल पर आप शेयर मार्केट में कमाएंगे पैसा। किस्मत के भरोसे आप रह लिए बहुत, पैसा बना क्या नहीं बना, तो अब काबिलियत सीख लीजिए, पैसा पक्के से बनेगा। बाजीराव की वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी ने आरबीआई का पैसा बनवा दिया, आप कौन से खेत की मूली हो, आपका भी बना देगा। साथ में दोस्तों शेयर मार्केट में जब उछाल होता है तब तो पैसा बनता है, सबको पता है, लेकिन गिरावट में और मार्केट वहीं का वहीं रहे तब भी पैसा बनता है। आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी के माध्यम से, जिसे हमने पढ़ाया है आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड आत्मनिर्भर ऑप्शन कोर्स के माध्यम से। तीनों कोर्स एक से बढ़कर एक हैं, आपको बना देंगे सबसे बड़ा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स जल्दी से जल्दी ज्वाइन कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।